बर्बादी और तबाही के इस मंजर ने हर दिल को जगजोर कर रख दिया है रूस यूक्रेन युद्ध के 18 दिन बीच चुके हैं लेकिन न जंग की दशा का पता चल रहा है न दिशा का न रूस यूक्रेन की नीती का और ना ही इन दोनों की नियत का केरसन खात्मे की कागार पर है खार कीव का हाल बेहाल है मारियू पोल मटिया मेट हो गया है मेटिनो पोल में मातम है, इर्पिन में चितकार और रूस की ताकत के सामने राजधानी कीव का किला किसी भी वगत ढह सकता है युद्ध की 18 दिन भी यूकरेन जखमी हो रहा है वासिल कीव शहर में आयूध डीपो पर रूस ने जम कर बंबारी की वोलनुवाखा शहर पर भी रूस ने हमला बोला है मारियूपोल शहर की इमारतों पर टैंक गोले बरसा रहें कीव के बेहत करीब पहुंच चुकी है रूसी से ना कहा जा रहा है कि पूतिन की फौज राजधानी में राश्वपती भावन से महज 30 किलो मीटर की दूरी पर है यह देखें उस्टेकल जो है यह यहां जंगा जंगा हसवड़क के उपर है ताकि जो टैर वाली गाडिया है रबर के टैर वाली गाडिया है उनके लिए इसको इस्टेमाल किया जा सके रोड को जब जरुरत पड़े बंद किया जा सके और जो वो है वो इसको किसी भी तरह से क्रोस ना कर सके तो इस तरह के तैयारी शुभांकर इस वक्त किव शहर कें अंदर गली-गली में है हर रोड पे है कोने कोने में है हलाकि जंग में बरबाद होते यूकरेन को लेकर उमीद की एकास जरूर बढ़ी है रूसी राश्रोपती पुतिन ने माना है कि बादचीत सकारात्मक दिशा में जा रही है रूसी यूकरेन के बीच इसरैल भी मध्धस्ता कर रहा है और इसके नतीजे सामने आ रहे है यूकरेन के राश्रोपती जलिंसकी जेरुशलम में पुतिन से सीधी मुलाकात के लिए तयार है फिलहाल चौथे दौर की बादचीत की तारीख और जगा का खुलासा नहीं हुआ है फ्रांस के राश्रोपती मैकरों भी लगातार पुतिन के संपर्क में है यूकरेन युद्ध के हालात पर भारत भी फिक्रमंद है और दिली में पियम मोदी ने इस पर बैठक भी की है हलाकि राहत की आज के बीच यूकरेन को अभी राहत मिल नहीं रहे रूस की भारी बंबारी में बेलस और कोफ के इस इलाके में ग्रहाईशी इलाके में भारी तबाही एक नहीं दो नहीं कई घर यहाँ पूरी तरह से अब नश्ट हो चुके है जैसे आप इस घर में देखिए एक के बाद एक कई रॉकिट आए और ये घर धुस्त हो गया लेकिन एक ही घर इस तरह का नहीं है अगर आप पीछे देखिए तो वहाँ बच्चों की खेलने की जगा वो पूरी तरह से नश्ट हो गई वो घर पूरी तरह से धुस्त हो गया और इतनी तबाही यहाँ पर मची है कि अब इस इलाके से लोगों को छोड़ कर जाना पड़ा है रूसी हमलों के खौफ से यूकरेन के लोग अपना घर बार छोड़ कर या तो देश के बाहर जा रहे हैं या फिर बंकरों में छिपने को मजबूर है जो बच गए हैं वो हतियाज चलाने की ट्रेनिंग ले रहे हैं तो जो प्रशिक्षाने काम सेनिक को तीन महीने में मिलता है वो इन सभी लोगों को तीन दिन में पूरा करना पड़ता है कलाशनिकोव राइफलों की ये ट्रेनिंग जो है ये क्लास में पहले की जाएगी और उसके बाद ये जाकर बाहर अपनी निशाने बाजी का अभ्यास करेंगे लेकिन समय इनके पास बहुत ज्यादा सीमित है और उतने समय में ही इन्हें पूर रूप से एक सैनिक के तोर पर तैयार है रूसकी सैनित थाकत के सामने यूकरेन की ख्शमता कहीं नहीं ठिकती लेकिन लोगों के हसलों को राश्ट पती जलेंस्की के ज़स्बे वाले संदेश पर वान चाहरे मिल्योन लुदेइ उ रізних країнах, які ще 17 днів тому मогли і не відчувати, що спільне у них, у всіх є, у нас, у всіх є А зараз це очевидно, мир, свобода, любов до своїх дітей, дітей, заради яких ми воюємо, щоб вони мали майбутнє जलेंस्की भले ही रूस को नुकसान पहुँचाने के लाख दावे करें लेकिन इस वक्ट जरूरत है हकीकत और अपने ख्शमता के हिसाब से देश शित में फैसले लेने की दुनिया तीसरे विश्वध के कगार पर खड़ी है और ऐसे में विश्वध यही उमीद कर रहा है कि रूस और यूकरेन में जंग जल्द से जल्द खत्व हो श्वेता सिंग और आजेश पवार के साथ गोरो सावन कीव यूकरेन आज ताक